Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं डीजीएमएच की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर आप देख सकते हैं दी गई है D G M H U P dot G O V dot in है। तो फ्रेंड्स, डीजीएमएच की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए जारी कर दी गई है। क्या अपडेट यहाँ पे जारी की गई इसके संबंध में सबसे पहले आपको बता दें कि यहाँ पे जो आप सभी कैंडिडेट्स को पता होना चाहिए और पता भी होगा कि एक सौ बानवे कैंडिडेट्स यहाँ पर प्रोविजनली प्रोविजनल लिस्ट में रखे गए थे, जिनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ था स्टाफ नर्स की पोस्ट पर यू लोक सेवा आयोग के अंतर्गत यानी यूपीपीएससी के अंतर्गत जो स्टाफ नर्स के सिलेक्टेड कैंडिडेट्स थे उसमें एक सौ बानवे जो प्रोविजनल कैंडिडेट्स थे उनकी लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई। उनको अब यहाँ पे पोस्टिंग आर्डर जारी कर दिया गया है। तो चलते हैं डायरेक्टली अपडेट की तरफ, देखते हैं कहाँ पर किसको पोस्टिंग दी गई है, कब तक ज्वाइन करना है, सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन उस लिस्ट में दी गई है। तो यहाँ से नोटिफिकेशन को हम ओपन कर लेते हैं। तो इसके लेटेस्ट न्यूज़ का जो ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है, इसमें आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया है एक सौ बानवे उपचारिकाओं के नियुक्त पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में, और नोटिफिकेशन देख देख सकते हैं बाईस बारह की नोटिफिकेशन यानी कि कल रात में नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दी गई। तो, तो इसको यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन यहाँ पे मैंने ओपन कर ली है। ऊपर लिखा हुआ कार्यालय महानिदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य भवन लखनऊ, नियुक्ति आदेश यहाँ पे जारी कर दिया गया, ऑर्डर यहाँ पे जारी कर दिया गया और डेट आप देख सकते हैं बाईस बारह दो हज़ार बाईस और इसका नियुक्ति आदेश क्रमांक संख्या यहाँ पर दे दिया गया। आप सभी लोग देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे रीड कर लें इसका क्या किस संबंध में नोटिफिकेशन जारी की गई है। साफ साफ यहाँ पे लिख दिया गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज के पत्र संख्या इतना दिनांक सितंबर दो हज़ार बाईस यानी कि सितंबर दो हज़ार बाईस के द्वारा पूर्व में उपलब्ध कराई गई संस्तुति एवं पुनः पत्र संख्या इतना स्टाफ नर्स और दिनांक तीस नौ दो हज़ार बाईस यानी तीस सितंबर दो हज़ार बाईस के द्वारा एक सौ अस्सी महिला तथा बारह पुरुष अभ्यर्थियों के औपबंधन समाप्त कर उपलब्ध कराई गई संस्तुति के आधार पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ नर्सिंग अराजपत्रित सेवा नियमावली इतना के क्रम में संलग्न सूची में क्रमांक एक से एक सौ बानवे तक उल्लेखित अभ्यर्थियों की अस्थायी नियुक्ति उपचारिका के पद पर समूह खा वेतनमान रुपये तिरानवे से तिरानवे से यानी कि नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्लस ग्रेड वेतन रुपये छियालीस सौ एवं पुनरीक्षित वेतन मैट्रिक्स रुपये चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ लेवल सेवन में उनके द्वारा कार्यभार ग्रहण करने की तिथि से निम्न शर्तों एवं प्रतिबंधों के अधीन सूची में उनके नाम के सम्मुख कॉलम ट्वेल्व में अंकित चिकित्सालय जनपद में की जाती है। तो यहाँ पर अब सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं इसी पैराग्राफ में आपकी कि जो एक सौ अस्सी और बारह पुलिस पुरुष अभ्यर्थी थे औपबंधन जिनका था यानी कि प्रोविजनल जिनका था, तो प्रोविजनल के अंतर्गत जो एक सौ बारह एक सौ अस्सी महिला कैंडिडेट्स यानी कि फीमेल और बारह मेल कैंडिडेट्स, टोटल एक सौ बानवे कैंडिडेट्स का यहाँ पर प्रोविजनल जो है क्लियर हो चुका है इनका। अब इनको यहाँ पे पोस्टिंग दी जा रही है। इनकी जो पोस्टिंग है वो कहाँ पे की जा रही है, चिकित्सालय और जनपद की इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिस्ट में जारी कर दी गई है विद डिटेल। आपका नाम, सारी चीज़ें उसमें सारी चीज़ दी गई हैं, आपका होम डिस्ट्रिक्ट क्या है, सारी चीज़ें ए टू जेड वहाँ पर लिस्ट में जारी कर दी गई हैं। तो इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दी गई और लेवल सेवन के अनुसार आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। अब यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं कि उक्त नियुक्ति रिट याचिका संख्या के बारे में यहाँ पे बता दिया गया है। सारी चीज़ें एक एक करके यहाँ पर क्लियर कर दी गई हैं। फिर यहाँ पे लिखा गया सेकंड नंबर पॉइंट आप देख सकते हैं कि यह नियुक्त किए गए अभ्यर्थियों को दो वर्ष की परीक्षा अवधि पर रखा जाएगा तथा कार्य एवं आचरण संतोषजनक न पाए जाने की दिशा में इस अवधि को बढ़ाया जा सकता है। यदि परीक्षा अवधि को के दौरान किसी भी प्र, आ, समय या उसके अंत में नियुक्त अधिकारी को यह प्रतीत होता है कि परीक्षा परीक्षा अधीन अभ्यर्थी अपने अवसरों का पर्याप्त उपयोग नहीं किया है अथवा उसका कार्य एवं आचरण संतोषजनक नहीं है, तो नियुक्त अभ्यर्थी की नियमानुसार सेवाएं समाप्त की जा सकती हैं। तो ये तो हो गए main points. Second main point यहाँ पे दिया गया है, नियुक्ति संबंधित अधिकारी के द्वारा अभ्यर्थी के समस्त शैक्षिक अभिलेखों एवं तकनीकी अंक तालिकाओं, प्रमाण पत्रों, आरक्षित आरक्षित श्रेणी के जाति प्रमाण पत्र आदि के उचित माध्यमों से सत्यापित कराए जाने की शर्त के साथ की जाती है कि यदि अभ्यर्थी द्वारा कोई गलत प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया जाता है अथवा सत्यापन कराने पर आरक्षण का दावा असत्य पाया जाता है तो ऐसी दशा में बिना किसी पूर्व नोटिस के नियुक्ति निरस्त की जा सकती है। फिर यहाँ पे दिया गया यह नियुक्ति पूर्णतः अस्थायी है एवं किसी भी समय बिना किसी सूचना के समाप्त की जा सकती है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको पॉइंट वाइज क्लियर कर दी गई हैं, हर एक चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है। फिर यहाँ पे नाइन्थ नंबर का जो पॉइंट दिया गया इसको आप सबसे पहले देखें कि संबंधित अभ्यर्थी अपना कार्यभार ग्रहण करने हेतु तैनाती स्थान के जनपद के कॉलम बारह में अंकित अधिकारी, मुख्य चिकित्सा अधिकारी आब्लिक प्रमुख आब्लिक मुख्य चिकित्सा अधीक्षक आब्लिक अधीक्षिका के समक्ष उपस्थित हों और यदि अभ्यर्थी आदेश जारी होने की तिथि के एक माह के अंदर नियुक्त स्थान पर कार्यभार ग्रहण नहीं करता तो यह नियुक्ति आदेश स्वतः निरस्त हो जाएगा। यानी कि आपको एक मंथ का जो है एक माह का समय यहाँ पर दिया गया, एक मंथ महीने का समय है, आप लोग एक महीने में यहाँ पे ज्वाइन जरूर कर लें और जाकर कहाँ पे रिपोर्ट करना है आपको, मुख्य चिकित्सा अधिकारी जहाँ पर आपको पोस्टिंग वहाँ के मुख्य चिकित्सा अधिकारी या प्रमुख या मुख्य चिकित्सा अधीक्षक या अधीक्षिका जो है उनके पास आपको रिपोर्टिंग करनी है। फिर संबंधित अभ्यर्थी के द्वारा जो है योगदान करते समय कि जब ज्वाइनिंग करेंगे तो सौ रुपये के स्टैम्प पर संबंधित अभ्यर्थी को इस आशय का शपथ पत्र देना होगा कि उनसे संबंधित कोई वाद चयन के संबंध में लंबित नहीं है, तो ये भी आपको देना होगा। अब उसके बाद यहाँ पर संबंधित अभ्यर्थियों को जब कार्यभार ग्रहण करेंगे तो समस्त जो प्रमाण पत्र है उनकी मूल प्रतियों के साथ साथ उनके स्वप्रमाणित दो प्रतियां नियुक्त स्थान पर संबंधित अधिकारी को प्रस्तुत करनी होंगी, जो कि मूल प्रतियों प्रतियां अभ्यर्थी के सत्यापन के उपरांत वापस कर दी जाएंगी, यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके वापस कर दिए जाएंगे। इसमें क्या क्या लगने वाला है इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुख्य चिकित्सा अधीक्षक, अधीक्षिका आब्लिक मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा शारीरिक स्वस्थता के संबंध में प्रदत्त प्रमाण पत्र यानी कि हेल्थ सर्टिफिकेट आपका, मेडिकल सर्टिफिकेट आपका लगेगा। फिर सेकंड यहाँ पे देखिए हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट की अंक तालिका एवं प्रमाण पत्र, सामान्य उपचारिका प्रशिक्षण का अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र यानी कि आपने GNM, bsc, पीबीएससी जो भी किया उसकी मार्कशीट और उसका प्रमाण पत्र होना चाहिए। इस Uttar Pradesh state medical faculty में नर्सिंग तथा मिडवाइफरी में रजिस्ट्रीकरण का प्रमाण पत्र यानी कि UP स्टेट मेडिकल फैकल्टी में आपका रजिस्ट्रेशन हुआ उसका प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। दो ऐसे राजपत्रित अधिकारियों से जो सरकारी सेवा में हो और उनके निजी जीवन में पूर्ण रूप से परिचित हों, किंतु उनके संबंधितों से चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। संबंधित अभ्यर्थी के विरुद्ध कोई अभियोजन लंबित विचारधारा विचाराधीन होने या न होने तथा न्यायालय द्वारा दंडित किए जाने के अथवा न किए जाने के संबंध में शपथ पत्र होना चाहिए। ओथ ऑफ एलिजेंस का प्रमाण पत्र होना चाहिए। भारत के संविधान के प्रति निष्ठा एवं प्रतिज्ञा का शपथ पत्र होना चाहिए। चल एवं अचल संपत्ति के संबंध में घोषणा पत्र, विवाहित होने की दिशा में एक से अधिक पति पत्नी जीवित न होने का प्रमाण पत्र अथवा वह विवाहित अभ्यर्थी निम्न प्रारूप पर घोषणा पत्र प्रस्तुत करेंगे या करेंगी। तो इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दे दी गई है। तो इसका फॉर्मेट यहाँ पे दे दिया गया है। फिर यहाँ पर दो साक्षियों के हस्ताक्षर में पूर्ण पता होना चाहिए। इस पर आपके हिंदी व अंग्रेजी में नमूने के दो हस्ताक्षर होने चाहिए। सारी चीज़ें यहाँ पर एक एक करके पॉइंट वाइज क्लियर कर दी गई। तो ये तो हो गई इंपॉर्टेंट नोट्स यानी कि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अब चलते हैं यहाँ पे लिस्ट की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। लिस्ट का फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज है, तो इसको मैं इस, इसी फॉर्मेट में आपको दिखाता हूँ। क्रम संख्या दिया गया है सबसे पहले, फिर क्रमांक, चयन क्रमांक दिया गया आपका, रजिस्ट्रेशन नंबर है आपका, आपका मेल है फीमेल, इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई चयन क्रमांक में। फिर रजिस्ट्रेशन नंबर के बाद आपका रोल नंबर दिया गया है, फिर आपका नाम दिया गया है, आपके पिता या पति का नाम दिया गया है, फिर आपकी जन्मतिथि दी गई है, पत्र व्यवहार का आपका पता क्या है, उसके बाद आपका स्थायी पता दिया गया, फिर गृह जनपद का पता दिया गया, फिर श्रेणी आपकी क्या है वो दी गई है, और प्रस्तावित तैनाती का चयन स्थान क्या है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको कॉलम नंबर यहाँ ट्वेल्व में आपको दी गई। यहाँ पर आपको जाकर ज्वाइन करना और यहीं पर आपको जाकर पहले रिपोर्टिंग करनी है, तो उसके बाद यहाँ पर आपकी पोस्टिंग कराई जाएगी। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं टोटल एक सौ बानवे कैंडिडेट की लिस्ट यहाँ पे जारी की गई है। आप देख सकते हैं ये सत्रह पेज की लिस्ट है टोटल, और यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल 192 कैंडिडेट्स की लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। तो जो प्रोविजनल कैंडिडेट्स थे उनकी लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है। तो आप लोग बिल्कुल जिसका वेट कर रहे थे तो फाइनली वो लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। प्रोविजनल के अंतर्गत जितने भी कैंडिडेट्स थे उनकी लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। सो फ्रेंड्स, पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दी है। तो यूपीपीएससी के अंतर्गत एक सौ बानवे कैंडिडेट्स का सिलेक्शन यहाँ पे फाइनली और हो चुका है। इनका सिलेक्शन अभी इनका प्रोविजनल के अंतर्गत था, अब इनको यहाँ पे फाइनली पोस्टिंग दे दी जा रही है। तो फ्रेंड्स ए टू जेड मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ यहाँ पे कवर कर दी है। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर जरूर करें, शेयर करें, और चैनल पर नए यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।